Hello and welcome to the devjuclasses। आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल devjuclasses में स्वागत है। Jcert के द्वारा modelset पेपर जारी किया गया है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने जो mcq का सेक्शन है साइंस का क्लास टेंथ का, उसके हम लोग, अ, डिटेल एनालिसिस को देखे थे। अगर आप अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, आप जा कर के उसे देख सकते हैं। और वो जो mcq हमने कराया है वो जो क्वेश्चंस आपके modelset में दिए गए हैं प्लस उसके साथ-साथ उस क्वेश्चन से रिलेटेड और या फिर ऑप्शन से रिलेटेड और क्वेश्चंस जो बन सकते हैं उसको भी हम लोगों ने देखा है उसमें, ठीक है। तो आप पहले उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अभी हम लोग इस वीडियो में सेक्शन बी और सी यानी जो तीन नंबर का क्वेश्चन है और तीन और पाँच, अ, च-, अ, सॉरी, दो, दो और तीन नंबर वाले जो क्वेश्चन है, टोटल सिक्सटीन क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, क्योंकि टोटल क्वेश्चंस कितने रहेंगे दो और तीन वाले सोलह क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आपको केवल, अ, छः, अ, दो नंबर वाला करना है और छः आपका तीन नंबर वाला करना है, ठीक है। तो एक ही, एक ही वीडियो में अगर हम पाँच नंबर वाला भी कराते तो वो थोड़ा लंबा हो जाता, तो उस, उसको हमको डिटेल तरीके से देखना है पाँच नंबर वाला, तो उसको हम लोग अलग वीडियो में देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर कर दें। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अ, शुरू करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन जो आपको modelset का है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से शुरू है, जो दो नंबर का क्वेश्चन है, जो आठ प्रश्न है जिसमें से आपको छः प्रश्न करने हैं और दो दो अंक निर्धारित है। पहला प्रश्न है कि हम वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग पश्च दृश्य दर्पण के रूप में क्यों करते हैं? Why do we prefer a convex mirror as a rear view mirror in vehicles? यहाँ पे हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों वालों, दोनों के लिए हमने, अ, आंसर रख, अ, लिख रखा है, आंसर दे रखा है और दोनों मीडियम वाले बच्चे इससे लाभान्वित होंगे। चलिए हम लोग, अ, देखते हैं, दोनों मीड-, मीडियम में देखेंगे, हम समझाने का आपको प्रयास करेंगे। उत्तल दर्पण पश्च दृश्य दर्पण के रूप में क्यों प्रयोग किया जाता है? तो क्यों? क्योंकि इसका जो प्रतिबिंब होता है वो हमेशा आभासी, सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। और दूसरा क्या है, बड़े क्षेत्र को देखने में सक्षम बनाता है। तो ये दो भाग आपको याद रखना होगा, चूँकि ये दो नंबर का है तो दो पॉइंट काफ़ी है, ठीक है। तो क्या क्या है कि उत्तल दर्पण दूरी की परवाह किए बिना हमेशा आभासी, सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनाता है। और दूसरा क्या है कि ये बड़े क्षेत्र को दिखाने में सक्षम है, ठीक है। तो इसीलिए ये जो चालक है उसको सहायता प्रदान करता है ताकि वो बड़े क्षेत्र को आराम से देख सके। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इंग्लिश में क्या है कि convex mirror always forms virtual erect and diminished images, इसलिए इसका प्रयोग करते हैं। या दूसरा और रीज़न क्या है कि convex mirror enables a driver to view a larger area of the traffic behind him. जो ट्रैफिक है उसके पीछे उसके लार्जर एरिया को वो कवर करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, लेंस की क्षमता को परिभाषित करें और इसकी एसआई मात्रक लिखें। Define power of lens and write SI unit. ठीक है, तो क्या है सबसे पहला चीज़ कि लेंस की क्षमता क्या है, तो लेंस, किसी लेंस की क्षमता उसकी फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है। इसका और क्या है, the power of convergence and divergence of the lens is called the ability of convergence and divergence of the lens is called the power of lens. ठीक है, तो ये जो, ये भी हम लोग उसका Exam डेफिनेशन लिख सकते हैं, लेकिन आपके बुक में केवल इतना ही दिया हुआ है कि फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है, तो आप केवल इसी को ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो the power of lens is the reciprocal of its focal length. इसका एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, डायोप्टर। अगर आप लिखना चाहते हैं एक और, तो the ability of convergence and divergence of the lens is called the power of lens. ठीक है, तो यानी अगर हिंदी में बोले तो अपसारी या फिर अभिसारी करने की जो क्षमता होती है, है ना, किसका, लेंस का, उसी को क्या बोलते हैं, क्षमता, जो एबिलिटी होती है किसकी, अपसारी की और अभिसारी की, है ना। किसी भी किरण को अपसार करना या फिर अपसारित करना या फिर अभिसारित करने की जो एबिलिटी होती है, उसी को हम लोग बोलते हैं क्षमता। ठीक है, दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33। एक छात्र को अंतिम पंक्ति में बैठकर ब्लैक बोर्ड पढ़ने में कठिनाई होती है, बच्चा किस दोष से पीड़ित हो सकता है, इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। A student has difficulty reading the blackboard while sitting in the last row. What could be the defect of the child is suffering from and how can it be corrected? अगर कोई बच्चा लास्ट में बैठा हुआ है, उसको ब्लैक बोर्ड नहीं क्लियर दिख रहा है, इसका मतलब उसको दूर की वस्तु साफ स्पष्ट दिखाई नहीं पड़ रही है। तो ऐसा एबिलिटी कौन सा है, ऐसा जो आई डिफेक्ट्स है वो कौन सा है जिसमें आ, कोई भी व्यक्ति जो है वो दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं मायोपिया। मायोपिया में क्या होता है, यानी जो निकट दृष्टि दोष होता है उसमें क्या होता है, पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं पड़ती है। ठीक है, तो उसे यही रोग हो सकता है, निकट दृष्टि दोष या फिर मायोपिया। और मायोपिया को कैसे ठीक किया जा सकता है, कन्वेक्स लेंस से, सॉरी कनकेव लेंस से। किससे ठीक किया जा सकता है, कनकेव लेंस से, यानी अवतल लेंस से। ठीक है, उसे अवतल लेंस से ठीक किया जा सकता है। क्यों, जब मायोपिया हो जाता है तो उसका फोकस दूरी घट जाता है। क्यों, क्योंकि उसका जो कार्वेचर होता है, है ना, वो बढ़ जाता है। जो वक्रता होता है वो क्या, किसका, लेंस का जो वक्रता होता है वो बढ़ जाता है, अत्यधिक हो जाता है, जिसके कारण उसकी फोकस दूरी क्या हो जाती है, घट जाती है, और कॉर्निया से पहले ही वो इमेज बना देता है। और हमको पता, सॉरी कॉर्निया कह रहे हैं, जो आपका जो दृष्टि पटल है, है ना, रेटिना, तो रेटिना से पहले ही इमेज बना देता है। और हमें पता है कि जब तक रेटिना पर इमेज नहीं बनेगा तब तक हम उसे देख नहीं पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए इसमें डाइवर्जिंग लेंस की ज़रूरत होती है जो अपसार, अपसारित करे, है ना, किरण को। तो इसमें कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है? कनकेव लेंस का, यानी अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगर वही दूरदृष्टि दोष की बात करें तो दूरदृष्टि, देखिए निकट दृष्टि दोष और दूरदृष्टि दोष आपका इसमें पाँच नंबर में नहीं दिया हुआ है, लेकिन आई होप कि आपका तीन नंबर या पाँच नंबर में इससे प्रश्न जरूर रहेंगे, है ना। इसके कारण क्या कारण है, निकट दृष्टि दोष किसे कहते हैं, यानी परिभाषा, कारण और उसे कैसे ठीक किया जा सकता है, तो आप उसको जरूर कंप्लीट कर लीजिएगा। हम जब अगले वीडियो को देखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को तो उसमें ज़रूर इसको हम कराएंगे। तो child is suffering from myopia, it can be corrected by the concave lens. अगर वही दूरदृष्टि की बात करें तो दूरदृष्टि में दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं पड़ती है। उसको कैसे ठीक किया जा सकता है? तो कन्वेक्स लेंस से या फिर उत्तल लेंस से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर दिया गया है कि दिए गए चित्र में कौन अभिक्रिया हो रही है, अभिक्रिया का समीकरण लिखें। Two A G C L two A G plus C L two, ये आपका अभिक्रिया दे दिया है, है ना, तो अभिक्रिया लिखने की जरूरत ही नहीं है। तो कौन सा रिएक्शन टेक प्लेस, इसमें कौन सा रिएक्शन हो रहा है? तो देखो एक अभिकारक टूट करके दो उत्पाद दे रहे हैं, तो जब एकल अभिकारक टूटता है और दो उत्पाद देता है तो उसको हम लोग बोलते हैं वियोजन अभिक्रिया। कौन सा अभिक्रिया बोलते हैं? हिंदी में वियोजन अभिक्रिया। और जब हम लोग इंग्लिश की बात करेंगे तो वो डिकम्पोजिशन, ठीक है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है, यानी वियो-, वियोजन हो रहा है, ठीक है। चलिए अब, अब इसमें समीकरण लिखने के लिए कह रहा है, तो समीकरण आपका लिखा हुआ है, यही समीकरण को आप लिख दीजिए, ठीक है। टू ए जी सी एल, है ना, यहाँ पे सूर्य का प्रकाश डाल लीजिएगा केवल, तो सूर्य का प्रकाश, और यहाँ पे ऐसे रे, फिर यहाँ पे क्या बजना देगा, two A G plus C L two, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, दो तत्वों का नाम लिखिए जिसका बाहरी कोश पूर्ण हो। दो एलिमेंट्स का नाम लिखना है जिसका बाहरी कोश क्या है, पूर्ण है। तो आप मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में जो नया आवर्ती जो सारणी है उसमें आवर्त सारणी है, तो उसमें आप लोग देखेंगे कि ग्रुप 18 यानी अठारहवां ग्रुप का जितने भी एलिमेंट्स हैं, जितने भी तत्व हैं, उनका बाहरी कोश क्या होता है, पूर्ण होता है। तो उसमें क्या है, हीलियम है, नियोन है, आर्गन है, क्रिप्टन है, ठीक है, जेनन है। तो ये, ये क्या है, इसके बाहरी कोश क्या है, पूर्ण है, ये नोबल गैस है, ठीक है। तो इनमें से कोई भी दो का नाम लिख देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समजातीय श्रेणी क्या है, व्हाट इज होमोलोगस सीरीज। तो होमोलोगस सीरीज क्या है, यौगिक की ऐसी समजातीय श्रेणी क्या होता है, यौगिकों की ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रतिस्थापित करता है, उसे समजातीय श्रेणी कहते हैं। एक ही प्रकार के प्रकारात्मक समूह के द्वारा जो कार्बन श्रृंखला है उसके जो हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन को हटा करके एक ही तरह के, अगर अल्कोहल है तो अल्कोहल OH है तो OH ही है, सी एच ओ अल्डिहाइड है तो अल्डिहाइड ही लगा हुआ है, है ना। तो एक ही प्रक्रियात्मक समूह अगर प्रतिस्थापित किया हुआ है तो उन सभी श्रेणियों को, उन सभी यौगिक, यौगिकों को समजातीय श्रेणी कहते हैं, ठीक है। चलिए तो सच और इंग्लिश में देख लेते हैं कि such a series of compounds in which the same functional group substitutes for hydrogen in a carbon chain is called the homologous series. Example दे दीजिएगा, जैसे क्या हो जाएगा, C H three O H, C two H five O H, है ना, C three H seven O H, क्या है इसमें एक ही अल्कोहल जो है वही उसको क्या किया है, सब्स्टिट्यूट किया है एच को, ठीक है। इसलिए ये कौन सा श्रेणी है, समजातीय श्रेणी है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट भी ले लेते हैं, ले सकते हैं इसका। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है। विखंडन जो है वो बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है। Fragmentation different from multiple fragmentation. ये जो मल्टीपल फ्रेगमेंटेशन है इसको मल्टीपल फिजन भी बोलते हैं, ठीक है, मल्टीपल फिजन भी बोलते हैं, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है। टूटना।
तो देखिए, जो विख-, विखंडन, मल्टीपल विखंडन का मतलब होता है जो पितृकोशिका है या मातृकोशिका, जो मूल जीव है, कोशिका नहीं मूल जीव, वो क्या करते हैं, टूट जाते हैं और टूट करके और नए नए आइडेंटिकल्स, नए नए संतान उत्पन्न करते हैं बहुत सारा, ठीक है। यानी अपना अपने जीव जो है अपने आप को तोड़ करके और नए जीव अलग अलग आइडेंटिकल्स को उत्पन्न करता है। बहुखंडन में क्या होता है, ये जो मातृकोशिका है वो विभाजित होकर के अनेक संतति को उत्पन्न करता है, ठीक है। दूसरा एक क्या है इसमें डिफरेंस क्या है, दूसरा जो अंतर है वो क्या है कि जो बहुखंडन होता है या फिर मल्टीपल फ्रेगमेंटेशन या फिर मल्टीपल फिजन जो होता है वो केवल यूनिसेलुलर में यानी एक कोशिकीय जीव में होता है। किसमें, एक कोशिकीय में। और जो फ्रेगमेंटेशन होता है यानी विखंडन होता है वो किसमें होता है, बहुकोशिकीय जीव में। किसमें होता है, बहुकोशिकीय जीव या फिर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल आप बहुखंडन का एग्जाम्पल प्लाज्मोडियम ले दे सकते हैं, जो कि जो मलेरिया है उसके पैरासाइट्स है। और दूसरा क्या है, स्पायरोगायरा। स्पायरोगायरा जो है उसमें क्या होता है, विखंडन होता है। तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, हमने समझा दिया। बहुखंडन में क्या होगा, जो मातृकोशिका है वही विभाजित होकर के अनेक कोशिकाओं में विभाजित होती है, और विखंडन में जो मूल जीव होता है वो टूट करके नए जीव का निर्माण करता है, ठीक है। एक कोशिकीय जीव में होता है बहुखंडन और बहुकोशिकीय जीव में होता है विखंडन। एक एग्जाम्पल दे दीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन, पर्यावरण को बचाने के लिए पांच प्रकार के आर क्या हैं। तो what are the five types of R to save the environment. तो पांच आर कौन कौन से हैं, इनकार, कम उपयोग, पुनः उपयोग, पुनः प्रयोजन और पुनः चक्रण। इंग्लिश में लिखना है रिफ्यूज, रिड्यूस, रीयूज, रीपर्पस और रिसाइकल, ठीक है। अगर हम थोड़ा सा बात करें तो रिफ्यूज़ का मतलब कि जो आपको ज़रूरत नहीं है उसको आप लेने से मना करिए। रिड्यूस मतलब आप जिसका ज़रूरत नहीं है, जैसे मान लो फ़ैन है, चार फ़ैन अगर रूम में लगा हुआ है तो आप अगर चारों की ज़रूरत नहीं है तो आप एक फ़ैन से काम चलाइए, यानी कम उपयोग करिए। रीयूज मतलब फिर से प्रयोग कर लीजिए। जैसे मान लीजिए कि चॉकलेट का डब्बा है तो उसको हम लोग दाल वाल रखने के लिए या कोई अन्य पदार्थ को रखने के लिए भी प्रयोग कर लेते हैं। रीपर्पस कहने का मतलब है कि जैसे मान लो कि आ, कोई चीनी मिट्टी का बर्तन है, अगर हल्का टूट गया तो उसको हम लोग गमला बना देते हैं, है ना, अलग कार्य में पुनः अलग प्रयोजन में उसका प्रयोग कर देते हैं, तो वो क्या हो गया, रीपर्पस हो गया। और रिसाइकल मतलब प्लास्टिक है उसको हम लोग प्लास्टिक का बकेट बना दे, बाल्टी बना दे या फिर कुछ अन्य खिलौना बना दे, है ना, तो वो उसको बोलते हैं हम लोग रिसाइकल, ठीक है। तो ये पांच है जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है ये तीन मार्क्स में भी आ जाए, इन लोग को डिफाइन करने के लिए बोल दिया जाए, ठीक है।
चलिए, तो ये थे आपके दो मार्क्स के क्वेश्चन। अब हम लोग देखेंगे सेक्शन जो सी है इसका, यानी कुल आठ प्रश्न है और जिसमें से छः प्रश्न का उत्तर देना है, तीन तीन अंक निर्धारित है। चलिए, पहला प्रश्न है कि पाँच सेंटीमीटर लंबाई की एक वस्तु दस सेंटीमीटर फोकस दूरी की एक अवतल लेंस से पच्चीस सेंटीमीटर दूर रखी गई है, प्रतिबिंब की स्थिति, आकार और प्रकृति ज्ञात कीजिए। ठीक है, तीनों के लिए एक एक मार्क्स निर्धारित है। क्लियर है ना? स्थिति भी आपको निर्धारित करना तो एक मार्क्स मिलेगा, आकार बताइए एक मार्क्स, प्रकृति बताइएगा एक मार्क्स। आप ध्यान में रखिए, अवतल लेंस है तो प्रकृति हमेशा क्या होगा, आभासी और सीधा होगा, ठीक है, और छोटा होगा। साइज आकार क्या होगा, छोटा होगा। क्लियर है? तो दो मार्क्स तो आपको बिना बनाए आप गेन कर सकते हैं ना, या फिर अगर मान लीजिए कि आधा आधा मार्क्स का है तो एक मार्क्स आप गेन कर सकते हैं। हो सकता है इस ये दोनों में आधा आधा मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट कर दे और इसमें दो मार्क्स कर दे, क्योंकि इसमें आपको हल भी करना है। तो एक मार्क्स तो आप आसानी से केवल लेंस का नाम देख करके कर सकते हैं। ठीक है, उत्तल लेंस में एक एक कंडीशन में थोड़ा गड़बड़ होता है, बाकी सारे कंडीशंस अगर हैं, मतलब आप देखिए कि एफ से एफ के बाहर है, है ना, तो उसमें आपका प्रकृति क्या हो जाएगा, इन्वर्टेड और रियल हो जाएगा, यानी वास्तविक और उल्टा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चंस को बनाते हैं। इंग्लिश में देख लीजिए क्वेश्चन को, an object five centimetre in length and held twenty five centimetre away from converging lens. अच्छा, यहाँ पे अवतल दे दिया, यहाँ पे कन्वर्जिंग दे दिया। कन्वर्जिंग यानी होता है कन्वेक्स लेंस, है ना। चलिए उत्तल तो आप हम एक बना देते हैं, ऊपर इंग्लिश हिंदी वाला बना देते हैं, आप इंग्लिश वाला सॉल्व कर लीजिएगा, है ना, थोड़ा सा केवल अंतर होगा उसमें। चलिए आइए देखते हैं हम लोग। पाँच सेंटीमीटर लंबाई की एक वस्तु, तो पाँच सेंटीमीटर लंबाई की एक वस्तु यानी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना दिया हुआ है, पाँच सेंटीमीटर। जो जो दिया हुआ है उसको पहले हम लोग नोट डाउन कर लेंगे। फिर क्या कह रहा है, वस्तु दस सेंटीमीटर फोकस दूरी, यानी एफ बराबर किसका, अवतल लेंस का, तो माइनस दस सेंटीमीटर। ठीक है, कितना हो जाएगा, माइनस दस सेंटीमीटर। उसके बाद ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, यानी यू, यू क्या हो जाएगा, minus twenty five centimetre. Clear है। अब क्या हो जाएगा लेंस फार्मूला के तहत, तो लेंस फार्मूला क्या कहता है कि one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। तो one by V minus bracket में one by twenty five minus में होगा is equals to minus one by ten. ठीक है, चलिए हम लोग फिर से इसको देख लेते हैं। यानी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया हुआ है आपका पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, आ, एफ बराबर दिया हुआ है माइनस दस सेंटीमीटर और यू बराबर दिया हुआ है माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। अवतल लेंस क्या है, one by V minus one by U बराबर one by F, value put कर देंगे वन बाई भी ये लेंस फार्मूला के द्वारा, माइनस माइनस एक बट्टा पच्चीस यू हो गया is equals to minus one by ten. अगर हम इसकी बात करें तो one by V plus one by twenty five is equals to one by ten, किसमें, माइनस में, ठीक है। अब ये उधर जाएगा, एक बटे पच्चीस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस माइनस में हो जाएगा क्योंकि इधर प्लस में है। चलिए हम लोग देखते हैं अब क्या है, एक बटा भी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस एक बटा दस माइनस एक बटा पच्चीस। अगर हम इसको सॉल्व करें तो दस और पच्चीस का एलसीएम पचास होगा, माइनस पाँच और माइनस दो, इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस सात बटे पचास, यानी भी इक्वल्स टू पलट देंगे, one by V is equals to इतना आया है, दैट इम्प्लाइज का साइन कर देंगे, भी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, minus fifty by seven, minus fifty by seven. Clear है। तो v की वैल्यू पता चल गई, यानी माइनस पचास बटे सात, सात सत्ते उनचास कितना हो जाएगा, सात पॉइंट सात एकम सात, सात चौ अट्ठाईस, है ना, सात दूनी चौदह, ये वन पॉइंट फोर। अब ये ध्यान में रखें कि एफ कितना है, दस है, तो दस से अंदर है, तो यानी चलिए ठीक है, क्वेश्चन आपने सही किया होगा। क्यों? क्योंकि जो अवतल लेंस होता है उसका जो प्रतिबिंब होता है वो एफ और जो ओ है ऑप्टिकल सेंटर उसके बीच में होता है, ठीक है, लेंस और एफ के बीच में होता है, तो उसी के बीच में है क्योंकि एफ दस है तो दस से छोटा है। चलिए अब क्या निकालना है, आकार, तो हाइट ऑफ इमेज बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट बराबर क्या हो जाएगा, भी बटा यू, ये फॉर्मूला होता है। तो हाइट ऑफ इमेज बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना दिया हुआ है, पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना दिया हुआ है, पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है। चलिए तो पाँच बराबर भी की वैल्यू कितनी है, माइनस पचास बटे सात, यू की वैल्यू कितनी है, माइनस पच्चीस, तो पच्चीस से पचास काटिए दो हो जाएगा, माइनस माइनस कट जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, एच आई बराबर हो जाएगा पाँच से दो में इंटू हो जाएगा तो पाँच दूनी के दस बटे सात सेंटीमीटर, ठीक है। तो इमेज भी कितना हो जाएगा, सात एक पॉइंट फोर टू, तो वन पॉइंट फोर टू है, इसका मतलब है कि छोटा है, ठीक है, तो ये भी सही है। प्रकृति हम लोग क्या कर देंगे, प्रकृति लिख देंगे, अवतल लेंस है तो प्रकृति क्या हो जाएगा, सीधा।
और आभासी। ऐसे भी अगर भी की वैल्यू माइनस में आती है तो आभासी होगा, और सीधा के लिए क्या होगा, अगर इमेज जो है वो भी अगर मतलब हाइट ऑफ इमेज अगर आपका प्लस में आता है, एच आई अगर प्लस से पॉजिटिव है तो इसका मतलब है कि वो भी क्या है, सीधा है, ठीक है। तो और आकार क्या हो जाएगा, छोटा होगा किससे, वस्तु से, ठीक है। सारा सारा हम लोग क्लियर कर लिए। अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश वाले भी सीधा वर्चुअल, आभासी को वर्चुअल बोलते हैं, ठीक है। बाकी हमने जो समझाया वैसे ही सेम बनेगा। और आ, सीधा को क्या बोलते हैं, इरेक्ट बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आपका जो हाइट ऑफ इमेज अगर पॉजिटिव है तो वो वर्चुअल होगा, आ, सीधा होगा सॉरी, और अगर भी की वैल्यू आपकी निगेटिव है तो वो आपका आभासी होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर चालीस, एक विद्युत सर्किट एक आरेख बनाए जिसमें दो वोल्ट के तीन सेल की बैटरी, एक पाँच ओम, दूसरा आठ ओम और बारह ओम प्रतिरोध है, और प्लग कुंजी सभी श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। ये सारा चीज़ लगाना है आपको। तो आप सर्किट बना लीजिए। सर्किट इस तरह से, बैटरी क्या रहा है दो दो वोल्ट का तीन गो, तो एक दो और तीन, बैटरी बन गया, तीन सेल लगा हुआ है। चलिए इसमें रेजिस्टेंस तीन गो है, एक दो और तीन, और प्लग कुंजी या तो ऐसे, ठीक है, या फिर ऐसे प्लग की लगा दीजिए, और यहाँ पे सॉरी एक ही में ये टच रहेगा, यहाँ पे लिख दीजिएगा दो वोल्ट, दो वोल्ट, दो वोल्ट, और जो दिया हुआ है रेजिस्टेंस तीन ओम, पाँच ओम और आठ ओम, जो भी रेजिस्टेंस दिया हुआ है सीरीज में है तो सीरीज में, अगर पैरेलल कहता है तो पैरेलल वे में, पैरेलल वे में इस तरह से ऐसे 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 आता है, है ना, इस तरह से ऐसे ऐसे और इस तरह से। ये कब, जब समांतर होता तब ये वाला चेंज हो जाता, बाकी सब सेम रहता। क्लियर है। चलिए तो ये आपका सर्किट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं क्या है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण को लिखें। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, तीन पाँच आठ हमने लिया था, यहाँ पे है आपका पाँच आठ और बारह, तो मतलब वो तीनों रेजिस्टेंस रहेगा, एक पाँच लिख दीजिएगा और एक आठ लिख दीजिएगा और एक बारह लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए।
चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ क्या है? चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण को लिखें। तो वे काल्पनिक रेखाएँ जो चुंबकीय बल की प्रबलता एवं दिशा को दर्शाती है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ कहलाती हैं, ठीक है। वे काल्पनिक रेखाएँ जो चुंबकीय बल की प्रबलता एवं दिशा को दर्शाती है उसे क्या कहते हैं? चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ कहते हैं, ठीक है। इनके गुण क्या क्या है भाई? उत्तर ध्रुव से प्रकट होती है और दक्षिणी ध्रुव में विलीन होती है, है ना। किसी चुंबक में ये उत्तर ध्रुव से प्रकट होती हैं और दक्षिणी ध्रुव में, यहाँ पे लिख दीजिए किसी चुंबक में, है ना, में विलीन होती हैं। और इस जो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखा है उस पर खींची गई स्पर्श रेखा विद्युतीय जो चुंबकीय बल है उसकी दिशा को दर्शाती है, ठीक है। दो हो गया। और दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ आपस में प्रतिच्छेद नहीं कर सकती हैं, ठीक है। क्यों नहीं करती है? क्योंकि अगर करेगी तो एक ही पॉइंट पर दो दिशा हो जाएगा, है ना। दो दिशा हो जाएगा तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि किसी भी चीज़ की एक ही दिशा हो सकती है। चलिए अगर इंग्लिश की बात करें तो magnetic field lines are the imaginary lines which shows the intensity and direction of the magnetic force, ठीक है। प्रॉपर्टीज क्या है? It produces from the north poles and goes towards the south pole in the magnet, ठीक है। और इस पर टेंजेंट ड्रॉ करता है, tangents on the magnetic field lines gives the direction of magnetic force, ठीक है। No two lines intersect each other, कोई भी दो लाइन जो है वो इंटरसेक्ट नहीं कर सकता है। और क्या कर सकते हो, और इसमें क्या है गुण कि अगर जहाँ पे क्लोजर रहेगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जहाँ पे क्लोजर रहेगा वहाँ पे मैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा होगा, उसकी इंटेंसिटी, मैग्नेटिक फोर्स की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी। और जहाँ पे दूर रहेगा वहाँ पे मैग्नेटिक फोर्स की इंटेंसिटी कम होगी, ठीक है। यानी जहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ नज़दीक रहती हैं वहाँ पे चुंबकीय बल प्रबल होता है, और जहाँ चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ दूर दूर होती हैं वहाँ पे चुंबकीय बल प्रबल नहीं होता है, ठीक है, कम प्रबल होता है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 42, रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है, उदाहरण के द्वारा समझाएँ। रिडॉक्स अभिक्रिया क्या है, जिसमें रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों होता है। ऐसी अभिक्रिया जिसमें अपचयन और उपचयन दोनों होता है रिडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। उदाहरण यहाँ पे दे दिया, एक उदाहरण दे दिए हम लोग, सी यू ओ क्यूप्रस ऑक्साइड है और इसको एच टू के साथ रिएक्ट किए तो सी यू दिया और एच टू ओ दिया। तो देखो का कॉपर का इधर, कॉपर के पास क्या है, ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन का इसका क्या हुआ, ह्रास हुआ इधर, तो इसलिए सी यू ओ जो है वो क्या हो रहा है, अपचयित हो रहा है। सी यू ओ क्या हो रहा है, अपचयित हो रहा है, ठीक है। और एच टू जो है इसके पास क्या है, ऑक्सीजन नहीं था, यहाँ पे इसके पास ऑक्सीजन हो गया, इसका मतलब क्या हो रहा है, इसमें ऑक्सीजन की वृद्धि हो रही है। और ऑक्सीजन की वृद्धि को क्या बोलते हैं हम लोग, उसको बोलते हैं हम लोग कि उसका अपचयन हो रहा है, सॉरी उपचयन हो रहा है, ठीक है। तो बस यही दिखा देना है।
आप अलग और है example Z N O plus C, ये भी ले लीजिए, Z N plus C O. तो इसमें जिंक ऑक्साइड, यहाँ इसके पास ऑक्सीजन है तो इसका क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, ऑक्सीजन हट रहा है, यहाँ अपचयन होगा, ठीक है। और सी ओ, सी से सी ओ जा रहा है तो इसका क्या हो रहा है, उपचयन हो रहा है, ठीक है। तो ये भी एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं। इंग्लिश की बात करें तो those reactions in which both oxidation and reduction takes place is called the redox reaction. वही सेम आप इसको अपने भाषा में लिख भी सकते हैं ना कि यहाँ पे जो सी यू ओ है वो रिड्यूस हो रहा है और एच टू जो है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है, उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। चलिए नेक्स्ट देखिए, कार्बनिक यौगिकों के अनुसूत्र एवं संरचना लिखे। ब्यूटेनोन, तो ब्यूटेनोन, तो ब्यूटेनोन का जो सूत्र होगा वो क्या हो जाएगा, C H three C H two C O C H three, ये क्या हो जाएगा इसका अनुसूत्र। तो ये हम लोग अनुसूत्र लिख देंगे, ठीक है, C H three C H two C O C H three. अब इसका स्ट्रक्चर इस तरह से बना देंगे, यहाँ पे है, ठीक है। चलिए क्लोरोपेंटेन देखिए, क्लोरोपेंटेन है तो इसका सूत्र क्या हो जाएगा, सी पेंटेन है तो सी फाइव एच पाँच दूनी के दस और दो बारह होता है, पेंटेन है तो बारह हो जाएगा, तो एक हटेगा तभी तो क्लोरीन हटे जुड़ेगा उसमें, तो एच ग्यारह और सी एल, ये इसका क्या हो जाएगा, अनुसूत्र हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको देखो ब्यूटेनोन का अगर अनुसूत्र इस तरह से लिखे C two H five C O C H three, तब भी सही है, ठीक है। तो आप इसको भी लिख सकते हैं, इसको भी लिख सकते हैं। क्लोरोपेंटेन का C five H eleven C L, ठीक है। मिथेनॉल ओ एल है तो यानी क्या है, अल्कोहल है, तो मिथ में क्या होता है सी एच फोर, मिथ में क्या होता है सी एच फोर, तो एक हाइड्रोजन हटेगा तो यहाँ क्या हो जाएगा सी एच थ्री और जुड़ क्या जाएगा ओ एच, तो C H three O H ये कि, किसका हो जाएगा, मिथेनॉल का हो जाएगा। और तीनों का स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया हुआ है तो आप तीनों का स्ट्रक्चर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ब्यूटेनॉन का आप लिख दीजिए सी, यहाँ पे सी टू एच फाइव है ना, तीन और दो पाँच, और सी ओ सी एच थ्री, यहाँ पे क्या हो जाएगा सी टू, सॉरी क्लोरोपेंटेन है तो C five H eleven C L. अगर इसकी बात करें तो ये क्या है C H three O H, संरचना भी लिखा हुआ है, एक आएगा क्वेश्चन इससे आप कर लेंगे, ठीक है। चलिए 44 देखिए, मनुष्य के तीन हार्मोन का नाम तथा कार्य लिखिए। ये आपके बुक से हमने दे रखा है यहाँ पे, इसके सॉल्यूशन में तीन कोई इसमें हार्मोन आप ले लीजिए जिसका कार्य लिखा हुआ है, ठीक है।
मोचक हार्मोन ये दो तो लिखा हुआ है। अब चलिए यहाँ पे भर देते हैं। थायराइड ग्रंथि से क्या निकलता है? थायरोक्सिन। क्या निकलता है? थायरोक्सिन। क्या निकलता है? थायरोक्सिन, ठीक है। तो यहाँ पे थायरोक्सिन हो जाएगा। इंसुलिन कहाँ से निकलता है? अग्नाशय से। कहाँ से निकलता है? अग्नाशय। तो थायरोक्सिन शरीर के वृद्धि के लिए उपापचय का नियमन करता है। वृद्धि हार्मोन सभी अंगों के वृद्धि प्रेरित करता है, दो लिख लिए। इंसुलिन क्या करेगा? रक्त में शर्करा स्तर का नियमन करता है, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन कहाँ से निकलता है? वृषण से निकलता है। इसका काम क्या है? जो नर लैंगिक अंग है उसका विकास करना। नर लैंगिक, यहीं पे जो मादा लैंगिक अंगों का विकास है तो वहाँ पे लिख देना नर लैंगिक अंगों का विकास, बस इतना ही, ठीक है। फिर यहाँ पे एस्ट्रोजन, यहाँ पे क्या हो जाएगा? एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन कहाँ से निकल रहा है? अंडाशय से। और इसका काम क्या है? मादा लैंगिक अंगों का विकास और मासिक चक्र का नियमन करना, ठीक है। फिर क्या है? एड्रीनलिन, यहाँ पे एड्रेनलिन कहाँ से होगा? एड्रेनल ग्रंथि से होगा, ठीक है। तो एड्रेनल ग्रंथि से ये होगा। ये, ये क्या करता है? हमारे बॉडी को, है ना, हमारे जो शरीर है उसको आपात स्थिति के लिए तैयार रखता है, ठीक है, आपात स्थिति के लिए तैयार करता है। मोचक हार्मोन कहाँ से हो जाएगा? हाइपोथैलेमस से, हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस, ठीक है। पिट्यूटरी ग्रंथि से हार्मोन के स्राव करने के लिए प्रेरित करता है, किसको? पिट्यूटरी ग्लैंड को, ठीक है। पिट्यूटरी यानी पिट्यूटरी ग्रंथि यानी पीयूष ग्रंथि को, ठीक है। तो आई होप इसमें भर के आप तीन आपको याद कर लेना है। इंग्लिश वाले में भी तो हमने बता ही दिया, ठीक है। चलिए तो वही चीज़ है यहाँ पे, अ, यहाँ पे थायरोक्सिन हो जाएगा। इंसुलिन किससे हो जाएगा? तो पैंक्रियाज से हो जाएगा। ओवरीज यहाँ पे एस्ट्रोजन हो जाएगा, ठीक है। और रिलीजिंग हार्मोन कहाँ से होता है? हाइपोथैलेमस से होता है, ठीक है। चलिए तो हमने इसको भी देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, हम ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों की ओर क्यों ध्यान दे रहे हैं? Why are we looking towards alternative sources of energy? क्यों दे रहे हैं भाई? क्योंकि जीवाश्म ईंधन का उपयोग बड़े पैमाने से किया जा रहा है और ये ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत हैं। कुछ समय बाद जब गायब हो जाएंगे, है ना, ये गायब हो जाएंगे और तो ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत के खत्म होने के बाद हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा, इसलिए हम ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत को विकसित करने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है।
आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि fossil fuels are being used at large scale and they are non renewable sources of energy. They will disappear after some time. After the depletion of non renewable source of energy we will be left with nothing, है ना। Hence we are trying to develop alternative, alternate sources of energy, ठीक है। इसलिए हम लोग दूसरा उसका जो वैकल्पिक स्रोत है उसकी ओर जा रहा है। क्यों? क्योंकि जीवाश्म ईंधन एक दिन खत्म हो जाएगा, है ना, और वो क्या है, अनवीकरणीय स्रोत है। याद रखिएगा, जीवाश्म ईंधन एक दिन खत्म हो जाएगा और अभी अनवीकरणीय स्रोत है। बस दो लाइन और अपने से जो लिखना होगा लिख दीजिएगा, ये दोनों शब्द उसमें आना चाहिए, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है 46, ओजोन परत की क्षति हमारे लिए चिंता का विषय है, इस क्षति को सीमित करने के लिए हमें क्या कदम उठाना चाहिए? Why is ozone layer depletion is a matter of concern, what steps should we take to limit this damage? Ozone परत की क्षति हमारे लिए चिंता का विषय है, क्यों है भाई? क्योंकि यह पारावैग, देखो ये आवरण है, तो क्यों चिंता का विषय है? क्योंकि पारावैज्ञानिक किरण को ये रोकता है। जब इसमें इसमें क्षति हो जाएगा तो पारावैज्ञानिक किरण कहाँ हो जाएगा? हमारे शरीर पर आ जाएगा, यानी पृथ्वी पर पड़ेगा सीधा, जिससे हमारे शरीर पर क्या करेगा, इफेक्ट करेगा, हमें कैंसर जैसे बीमारी को झेलना पड़ेगा, ठीक है। ये एक रीजन हो गया, आप अपने से भी लिख लीजिएगा कि पारावैज्ञानिक किरण को ये रोकता है, अगर इसमें क्षति होगा तो वो पारावैज्ञानिक किरण पृथ्वी पर पड़ेगा, वो हमारे शरीर पर पड़ेगा, ठीक है, जो हमारे लिए घातक है हमारे शरीर के लिए। नेक्स्ट क्या है कि परत के क्षतिग्रस्त होने पर क्या हो जाएंगे, फाइटोप्लैंक्टन जो है उनकी मृत्यु हो सकती है। और फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे जो एनवायरनमेंट में ग्लोबल वार्मिंग का जो सिस्टम है उसको रेगुलेट करते हैं, उसको कम करते हैं। ग्लोबल वार्मिंग से हमारे शरीर मतलब पृथ्वी को बचाते हैं। तो जब यूवी रेज से क्या हो जाएगा, फाइटोप्लैंक्टन है उनकी मृत्यु हो जाएगी, तो जिससे ग्लोबल वार्मिंग में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि इसकी क्षति को सीमित करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो देखिए जो ओजोन लेयर का जो डिप्लेशन हो रहा है, ओजोन परत का जो क्षति हो रहा है, वो C F C chlorofluorocarbon, C F C यानी क्लोरो फ्लोरो कार्बन, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा ये उत्सर्जन होता है हमारे जो एनवायरनमेंट में उत्सर्जन हो रहा है, हमारे जो पर्यावरण है उसमें सी एफ सी जो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्सर्जित हो रहा है, ये ओजोन परत के डिप्लेशन में सहायक होता है, ये ओजोन जो परत है उसको क्षति पहुंचाता है, ठीक है। तो इसकी क्षति को सीमित करने के लिए क्या करना होगा, सी एफ सी को वायुमंडल में उत्सर्जन को कम करना होगा, है ना। जो सी एफ सी है उसमें ऐसा उपाय करना होगा कि सी एफ सी कम उत्सर्जित हो। अब सी एफ सी कहाँ मिलेगा भाई, तो गैस ए सी में, है ना, रेफ्रिजरेटर फ्रिज में, तो यहाँ पे आप सी एफ सी मिलता है जो उत्सर्जित होकर के कहाँ जा रहा है, एनवायरनमेंट में जा रहा है, और वो फिर क्या करता है, ओजोन लेयर जो परत है उसमें उसको क्षति पहुँचाता है, ठीक है।
चलिए सेम चीज़ इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप समझ गए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये सारे क्वेश्चंस करा दिए गए हैं सेक्शन बी और सी से, यानी जो दो मार्क्स और तीन मार्क्स वाले, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, कमेंट करें, आपको अगर कोई दिक्कत है तो, ठीक है, और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।